अभी Subscribe करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
गले में तुलसी माला धारण करना, कंठी माने तुलसी धारण करना, यह जैसे एक छोटी कंठी धारण की जाती है तुलसी की, जो कंठ में धारण रहती है, ये तुलसी की माला, ये तुलसी की कंठी सदा सर्वदा गले में रहनी चाहिए, क्योंकि जिसके शरीर पर तुलसी रहती है उसके शरीर में देवताओं का वास होता है। आप सामान्य सी बात समझ लीजिए। देखिए, हम बहुत ज़्यादा शास्त्रों की बातों में बात शास्त्रोक्त करते हैं, लेकिन आपको वाक्यों की उलझन में फंसा करके और आपको क्लिष्ट बात कहे नहीं, हम बहुत सीधे सरल रूप में समझाना चाहते हैं जिससे बात आपके अंदर ठीक से बैठ जाए। आपने सुंदर भोजन बनाया और भोजन की थाली सजा करके भगवान के सामने रखी, लेकिन अभी वो प्रसाद नहीं है, अभी आपका वो बनाया हुआ व्यंजन वह भोजन है, और जैसे ही आपने तुलसी का एक पत्र उसमें डाल दिया तो वह आपका भोजन भोजन नहीं रह गया, वो क्या बन गया? प्रसाद बन गया। जैसे ही आपने एक तुलसी पत्र उसमें डाला तो वह प्रसाद बन गया। ठीक उसी प्रकार हमारा शरीर जिस दिन तुलसी धारण कर लेता है उसी दिन से वो भगवान का हो जाता है, भगवान का प्रसाद बन जाता है। तो हम लोग भगवान के बनने के लिए तुलसी धारण करते हैं, कंठी धारण करते हैं, और यह गुरु का दिया हुआ एक प्रसाद होता है, गुरु का स्वरूप माना जाता है। और कंठी जो है वो गुरु द्वारा प्रदान की जाती है। हम जब गुरु दीक्षा ग्रहण करते हैं तो हमारे सदगुरुदेव जो होते हैं वो हमें कंठी पहनाते हैं, तुलसी धारण कराते हैं। जो शैव्य है वो रुद्राक्ष धारण कराते हैं। तो हमें गुरु परंपरा का संवाहन के रूप में भी वह प्राप्त होती है। हम गुरु जी का आदर करें, गुरु जी का स्मरण करें, कंठी को देखकर गुरु जी की स्मरण होता है। जब हम स्नान करते हैं तो स्नान के समय हमारे ऊपर से जो जल आता है और वह तुलसी को स्पर्श करके शरीर में लगता है तो उससे करोड़ों करोड़ पाप नष्ट होते हैं। ऐसा तुलसी का महात्म्य है, तुलसी की महिमा है। एक बार कोई एक यमन मानी अधर्मी व्यक्ति, कोई मुस्लिम व्यक्ति कहीं जा रहा था और जाते जाते रास्ते में वो बैलगाड़ी से जा रहा था, उसकी बैलगाड़ी किसी पत्थर पर लगी और वह उचट कर गिरा। वो व्यक्ति जैसे ही गिरा तो उसकी मृत्यु हो गई, लेकिन मृत्यु होते समय उसका हाथ जहां गिरा वहां तुलसी की सूखी हुई लकड़ी पड़ी हुई थी। तुलसी की सूखी काष्ठ पर जैसे ही उसका हाथ पहुंचा तो उसने तो जीवन भर पाप किए थे, म्लेच्छ था, अत्यंत पापी जीव था। यमराज के दूत उसको लेने के लिए आए हुए थे और यमराज के दूत उसको पकड़कर खींच कर ले जाते। उसके पहले भगवान के पार्षद वहां प्रकट हो गए तो यमराज के दूतों ने कहा कि ये भयंकर पापी है, म्लेच्छ है, हम इसको लेने आए हैं, इसका मरने का यही समय निश्चित था और हम इसको लेने के लिए आए हैं, पर तुम लोग क्यों आए हो? तो भगवान के पार्षदों ने कहा कि ये पापी है नहीं, पापी था। अभी अभी इसने मरते समय तुलसी का स्पर्श किया है और तुलसी काष्ठ का स्पर्श होते ही इसके सारे पाप नष्ट हो गए हैं। अब यह निष्पाप हो गया है। अब इसको जो है आप यमपुरी में नहीं ले जा सकते, अब तो ये वैकुंठ का अधिकारी हो गया है। और उस पतित जीव को भी भगवान के पार्षद जो है विमान में विराजमान करके और शंख घंटियों के सुंदर उस मांगलिक ध्वनि को करते हुए उस म्लेच्छ की आत्मा को भगवत धाम ले गए, भगवान नारायण के पास चला गया। तो ये तुलसी धारण की महिमा है। तुलसी का धारण करने से इस प्रकार से पापी व्यक्ति भी भगवत धाम को प्राप्त कर सकता है। इसलिए हम सबको बड़ी श्रद्धापूर्वक तुलसी धारण करनी चाहिए।